बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान से मैं उमर और आप देख रहे हैं cricket with Umer Afzaal. Channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, INSTAGRAM पर मुझे फॉलो करें, इंस्टा का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जितने मेरे इंडियन दोस्त देख रहे हो सबको नमस्ते। इंडिया वर्सेस बांग्लादेश सीरीज आप सबने देखी और मैच रात को था, अब सुबह है, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक इंडियन टैलेंट की बात की जा रही है क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट का बहुत ही घंटा किस्म का डाउनफॉल आ चुका हुआ है, मतलब हर चीज बजी पड़ी है। दूसरी तरफ हम इंडियन टीम को देखते हैं, एब्सोल्युटली ब्रिलियंट कर रहे हैं वो उन, और उनके यंगस्टर्स कर रहे हैं। अब पाकिस्तानी एक्स क्रिकेटर्स की बात कर लो आप, शोएब अख्तर की बात कर लो, वसीम अकरम की बात कर लो। आपको पता है कि शोएब अख्तर इस टाइम पाकिस्तान और इंग्लैंड की सीरीज के लिए एक चैनल पे बैठते हैं और उधर उनकी सिर्फ दो ही बातें होती हैं कि इंडियन जो है यंग टैलेंट को मौका दे रहे हैं और पीसीबी वाले जो है वो इंग्लैंड के आगे इंडिया जो है वो यंग टैलेंट को मौका दे रहा है और पाकिस्तान जो है यंग टैलेंट को मौका नहीं दे रहा। मतलब अगर आप मैं बताऊं आपको इस चीज का, जिस तरह आपने देखते देखा कि sanju samson मौके मिल रहे थे, रन नहीं थे हो रहे, लेकिन हुए। ये बात Shoaib Akhtar ने किया कि आप सीखो इंडिया से कि किसी जब बंदे को लाना है तो उसको प्रॉपर मौके देने हैं, वो आपको करके देगा। लेकिन ये पाकिस्तान वाले, इनका पीसीबी का चेयरमैन भी बाबर आजम था, इनका हेड कोच भी बाबर आजम था, इनका बापा भी बाबर आजम था, इनका अब्बा भी बाबर आजम था, और उस बाबर आजम ने कोई टैलेंट नहीं निकाला। आज अगर इंडियन शोएब अख्तर ने बड़ी जबरदस्त बात की है, मतलब सौ आने टिपिकल अच्छी बात की है कि अगर आज टीम इंडिया में कोई भी कप्तान आके ये चीज सोचता है कि यार किसी भी यंगस्टर्स को प्रॉपर मौके देने हैं, प्रॉपर उसको आगे लेके जाना है, तो इसके पीछे रोहित शर्मा का हाथ है, राहुल द्रविड़ का हाथ है, विराट कोहली का हाथ है। इन लोगों ने जो है वो हमेशा कॉन्फिडेंस दिया है, हमेशा कॉन्फिडेंस दिया अपने जो है वो यंगस्टर्स को। और आज इंडिया के वो यंगस्टर्स, अब देखो पाकिस्तान क्रिकेट में इस टाइम बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान अगर रिटायरमेंट दे देते हैं, मैं तो कहता हूं दे टी ट्वेंटी से इनको खिलाने नहीं चाहिए, टी ट्वेंटी के प्लेयर ही नहीं है हमारे पास, फिर भी पीछे कुछ नहीं है, है ये दोनों घंटे के, निकालो इनको, मुझे नहीं चाहिए। इंडिया को देखो, रोहित शर्मा, विराट कोहली गए, जडेजा गए, उनको मसला ही नहीं हुआ, उनके पास पीछे टैलेंट था, उनको पता था, उनको पता था कि विराट रोहित एक टाइम चले जाएंगे, हमने पीछे बैकअप तैयार रखने हैं, और उन्होंने बैकअप तैयार रखे। उन्होंने ओपनिंग में शुभमन गिल है, उन, उनके पास बेतहाशा ओपनर हैं, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़, sanju samson है, जायसवाल है उनके पास, इतने उनके पास ओपनर हैं। तीसरे नंबर के लिए उनके पास नीतीश कुमार रेड्डी आ गया, विराट कोहली के बाद सूर्य कुमार यादव है, कभी हार्दिक पांड्या को वो ऊपर भेज देते हैं। यार उनकी माइंडसेट देखो, माइंड गेम उनकी देखो।
बॉलिंग में उनको पता है हमने बुमराह को बायलैटरल सीरीज नहीं खिलानी टी ट्वेंटी वाली, हमने बुमराह को बायलैटरल वनडेज नहीं खिलाने इतने, हम बुमराह को टेस्ट खिलाएंगे, हमने बुमराह को जो है दूसरी चीजें खिलानी है। वो अपने यंगस्टर्स बॉलर तैयार कर रहे हैं कि यार हम इनको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए कहीं ना कहीं तैयार करेंगे। यही बात शोएब अख्तर ने की है ना। अब वसीम अकरम की जिस तरह मैं आपको बताता हूं, वसीम अकरम ने तो इवन के ये भी बोल दिया है कि पाकिस्तान क्रिकेट को behind the scene, behind the camera Indian cricket से मदद मदद मांग लेनी चाहिए, इंडियन क्रिकेट से मदद मांग लेनी चाहिए कि जाहिर सी बात है डाउनफॉल है, अब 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 किसी से तो मदद मांगनी है ना, तो आप इंडियन क्रिकेट से मदद मांग लो कि भाई हमारी मदद करो, हमारे प्लेयर्स हमें पता ही नहीं, देखो हमें पता ही नहीं प्लेयर्स निकालने किधर से हैं, निकालने कैसे हैं, ग्रूम कैसे करने हैं। हमारे पास कोई स्पिनर्स का बैकअप नहीं है, हमारे पास कोई फास्ट बॉलर्स का बैकअप नहीं है, कोई ओपनर, कुछ भी बैकअप नहीं है, और इवन के जो खेल रहे हैं वो भी कुछ नहीं कर रहे। यही चीज मैं पिछले कोई सालों से भौंकता आ रहा हूं, ये बाबर रिजवान एक टाइम पे धोखा देंगे, ये बाबर रिजवान एक टाइम पे धोखा देंगे, ये शाहीन अफरीदी आपको धोखा देगा, और वो धोखा दे गया। आप टीम इंडिया को देखो, वो sanju samson कल रात को उसने सौ मारा है, आज बात पाकिस्तान में हो रही है, कुछ था कुछ था कुछ किया है तो बात हो रही है ना। उस रियान पराग की बात हो रही है पाकिस्तान में, हार्दिक पांड्या की बात हो रही है पाकिस्तान में, रवि बिश्नोई की बात हो रही है पाकिस्तान में, मयंक यादव की तो बात मैं रोज देखता हूं, मयंक यादव में कुछ ना कुछ पाकिस्तान में चल रहा होता है, क्यों हो रही है? वो तो इंडियन है, लेकिन भाई वो ऐसा कुछ कर रहे हैं, ऐसा कुछ कर रहे हैं कि भाई अगले बात करने पे मजबूर है। पाकिस्तान की सुबह की न्यूज न्यूज हेडलाइंस में इंडिया की जीत की बात क्यों की जा रही है? क्योंकि उन्होंने कुछ उखाड़ा है, इस वजह से की जा रही है। यह बात जिस दिन हमारे प्लेयर्स को पता चल गई कि हमने क्या करना है, फिर उनको समझ आ जाएगी। अब टीम इंडिया देखो, उनके यंग टैलेंट है, सूर्या कुमार यादव को पता है कि भाई मैंने यंगस्टर्स को बैक करना है। वो क्या कहता है, मैंने कप्तान नहीं बनना, मैंने लीडरशिप लीडर बनना है, लीडरशिप क्वालिटीज हैं उस बंदे के अंदर। बाबर आजम क्या करता था, ये कप्तान बनता था, ये मामे हाँ बनता था, ये यस मैन करवाओ जी, मेरे आगे यस मैन बनो, पकड़ के बजा दिया उस उन लोगों ने, पकड़ के उखाड़ दिया उन्होंने, मतलब घंटा बजा दिया यार उन्होंने इसका। और ये बाबर आजम बने बना क्या हुआ है यार ये। अब टीम इंडिया को देखो, अब क्या है, एक मैच में नीतीश कुमार रेड्डी रन कर रहा है, राशिद लतीफ राशिद लतीफ की क्वाइट बता रहा हूं आपको मैं, जो है वो कमेंट बता रहा हूं। एक मैच में नीतीश कुमार रेड्डी रन कर रहा है, दूसरे मैच में जी वो रन कर रहा है, किसी में हार्दिक पांड्या आ रहा है, हार्दिक ने तो माशाल्लाह तीनों मैच में रन किए हैं, किसी में जो है सूर्य कुमार यादव रन कर रहा है, कभी में sanju samson कर रहा है, कभी बॉलिंग में रवि, वो जिसको भी मौका देते हैं वो क्यों, हर बंदा मेरिट पे आके बेंच पे बैठा हुआ है, कोई सिफारिश, कोई चाचा मामा ताया नहीं है, मेरिट पे सिलेक्शन हुई है और मेरिट पे सिलेक्ट हुए हैं लड़के।
हर बंदा मेरिट पे सिलेक्ट हुआ है। तो यही चीज हम कब से भौंक रहे हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट में क्यों मेरिट पे लोग नहीं आ सकते। अगर इंडियन टीम ने आज आज दुनिया उठ के सलाम करती है इंडियन क्रिकेट को। राशिद लतीफ ने बोला कि इंडिया ने ये प्रोसेस तकरीबन 2020 से स्टार्ट किया हुआ है और हमें अभी पता चला है, लेकिन वो कहते हैं ना साइलेंट साइलेंट किलर बने हुए थे वो, खामोशी के साथ। वो कहते हैं ना मेहनत इतनी खामोशी से करो कि आपकी कामयाबी शोर मचाए, वो मेहनत खामोशी से कर रहे थे। याद है इंडिया 2021-22 में हम लोग मजाक उड़ाते थे, ये कुछ घंटे के फैंस मजाक उड़ाते थे, इंडिया जी बच्चे भेज देता है, ये करता है वो करता है। वो अपने सीनियर्स को रेस्ट दे के अपनी ए टीम बी टीम भेज देते थे और फिर सीनियर्स आते थे वर्ल्ड कप की सीमेंट में। वो भाई ये प्लानिंग कर रहे थे, वो कब से चार पांच साल पहले की ये प्लानिंग कर रहे हैं, ये विराट की कप्तानी की चीजें चल रही हैं। तो यार उन्होंने तो ये काम करना बंद नहीं किया, उनको फेलियर्स भी आए होंगे, इंडिया को फेलियर्स एक आधा आया है, लेकिन उन्होंने गिव अप नहीं किया। उनको पता है भाई हमारा काम था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतना, उन्होंने जीता है। उन्होंने क्या किया, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता, 2023 वर्ल्ड कप का फाइनल खेला, डब्ल्यूटीसी के दो फाइनल खेले, अब तीसरा वो खेलने जा रहे हैं। हर टूर्नामेंट में एक फाइनलिस्ट पक्की होती है, उस, उसका नाम है टीम इंडिया। हर टूर्नामेंट में एक टीम सबसे पहले बाहर होती है, उसका नाम है पाकिस्तान। तो भाई आप लोग मामे हाँ जो बने हुए हो, आप लोग नौसरबाजियां जो कर रहे हो, शोएब अख्तर ने बड़ी जबरदस्त बात, शोएब अख्तर ने बोला कि इनके ना इनके इनके ऐड बंद करवाओ, इनको जो ये जो आंकड़े चढ़ी हुई है इनको बंद करवाओ, ये ब्रांड है, इनको ब्रांड कहते हैं, ये ब्रांड ऑफ क्रिकेट खेल रहे हैं। इनको ब्रांड अगर कहते हैं ना तो भाई फिर पा, पाकिस्तान की हर गली में से कोई लड़का उठा के टीम में खिला दो, क्योंकि परफॉर्मेंस वो भी वैसे देगा, परफॉर्मेंस ये भी वैसी देंगे। और इंडियन टीम को देखो, टोटल उनकी टी ट्वेंटी टीम में सारे ऑलराउंडर्स खेल रहे हैं, हर बंदा बॉलिंग करता है, हर बंदा बैटिंग करता है, फील्डिंग वो अपनी बेहतर कर रहे हैं, बेहतर से बेहतर उनकी फील्डिंग हो रही है। आपके बॉलर्स को ना बॉलिंग करनी आती है, ना बैट्समैन को आपकी बैटिंग करनी आती है। व्हाट इज दिस यार, स्टूपिड स्टूपिड हरकतें हो रही हैं इधर, किसी को शर्म नहीं है, किसी को हया नहीं है यार। हम लोग कुछ कर लें, हम लोग कुछ कर लें, लेकिन इन्होंने कुछ भी नहीं करना। मतलब आप देखो बांग्लादेश के शांतु ने क्या स्टेटमेंट दिया था उस दिन कि जी वो हम मयंक यादव जैसे बॉलर्स को नेट्स में खेलते हैं, उन्होंने पकड़ के, इंडियन भी चाहते तो भाई अपना जवाब देते प्रेस कॉन्फ्रेंस, नहीं उन्होंने जवाब दिया अपनी परफॉर्मेंस से। ऐसी जगह घुसाया शांतु को, बेटा वो निकल भी नहीं पाएगा, अब शायद उसकी कप्तानी भी चली जाए, बांग्लादेश वाले उसे कप्तानी भी ले लें, ऐसा घुसाया उसको। शोएब अख्तर ने बोला कि मयंक यादव जैसा बॉलर पाकिस्तान ने पिछले चार पांच सालों में क्या किधर प्रोड्यूस किया है कोई? उनके पास दस स्पिनर हैं, हमारे पास दो स्पिनर हैं, उनके पास कोई कोतर सौ बैट्समैन है यंगस्टर्स, हमारे पास एक भी ऐसा यंगस्टर नाम नहीं है। अभी अगर राशिद लतीफ़ ने बात किया कि आप पास में फैब फोर में चले जाओ, जिस तरह आप जैक कैलिस को, रिकी पोंटिंग को, सचिन तेंदुलकर को, कुमार संगाकारा को रखते थे फैब फोर में, फिर फैब फोर आया विराट कोहली, जो अब केन विलियमसन, स्टीव स्मिथ, जो रूट। अब अगले फैब फोर में क्या है? अब अगले फैब फोर में आपका आता है शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल, हैरी ब्रोक, रचिन रविंद्रा, ये लोग आपके आगे, आगे फैब फोर में आते हैं ना। तब कोई पाकिस्तानी था ना, फिर कोई पाकिस्तानी आया ना, अब कोई पाकिस्तानी है। कोई पाकिस्तानी ऐसा नहीं आया ना, कोई फैब फोर बॉलर्स में आया ना, कोई फैब फोर बैट्समैन में आया। तो ये करने क्या जाते हैं, ये क्रिकेट खेलते क्यों हैं? हर इंडियन आता है वो डोमिनेट करके चला जाता है, एग्जीक्यूट करके चले जाते हैं। वो टेस्ट में उन्होंने एक चीज बनाई हुई है, राशिद लतीफ ने बोला कि इंडियन टीम एक चीज करती है टेस्ट में, उनको पता है यार ये लड़का ना रेड बॉल खेल सकता है, इनको इसको रेड बॉल में मौके देते हैं, ये ना वनडे वाला है, इसको टी ट्वेंटी या ये तीनों फॉर्मेट वाला है, फिर उसको मैनेज करके चलते हैं, चीजें बैलेंस रखते हैं। अब ये नहीं कि बाबर आजम की तरह सबको जिम्बाब्वे के साथ भी खिलाओ, वो शुभमन गिल, शुभमन गिल और यशस्वी जायसवाल तो यंगस्टर हैं, वो तो अभी वो तो अभी उनकी बहुत क्रिकेट बाकी है, तो बीसीसीआई शुभमन गिल और जायसवाल को क्यों नहीं खिलाता हर टी ट्वेंटी सीरीज क्यों नहीं खिलाता? उनको पता है कि ये तो तैयार हो चुके हैं, अब इनके बाद हमने तैयार करके एक प्रॉपर टीम भी तो सेट करनी है ना। आपके तरह नहीं कि जिम्बाब्वे की सीरीज आई है, बाबर कहता मैं ओपन करूंगा जी, मैं इधर रन बना के अपनी रैंकिंग, अब बाहर में गई हो तेरी रैंकिंग। रैंकिंग की बात आए ना तो इंडिया अगर सारे मैचेस खेलना शुरू कर दें इनका प्लेयर्स, तो सारी रैंकिंग में इंडियन ही आपको नजर आए। वो रैंकिंग्स के लिए कभी नहीं खेले, वो परफॉर्मेंस के लिए खेलते हैं, और वो भी परफॉर्मेंस जो टीम के काम आती है। ये चीजें जिस दिन पाकिस्तानियों को समझ आ गई, हम अपने घर में रोड पिच बना के उस पर पिल जाते हैं, वो दो दिन में बांग्लादेश को पेल, मुझे शर्म आती है देख के कि हम इस बांग्लादेश से हारे हुए हैं। मतलब यार पता नहीं क्या होगा पाकिस्तान का, समझ नहीं आती यार। दुख होता है देख के, जाहिर सी बात हम एक पाकिस्तानी है, ये दुख होता है, दुख होता है, यकीन करें अंदर दिल रो रहा होता है मेरा, ये क्या मैं देख रहा हूँ। इतनी भी बुरी टीम नहीं थी पाकिस्तान, हाँ कुछ थे चेहरे, हम कब से बता रहे हैं ये मेन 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 जो मुजरिम है ये इनको निकाल दो, लेकिन अब सबको पता चल गया। मुझे लोग कमेंट्स में कर रहे थे उमर भाई आप ठीक कहते थे, अभी कुछ पाकिस्तानी मुझे इंस्टा पे डीएम को उमर भाई आप ठीक कहते थे, ये बाबर आजम फेक है ये। भाई हम तो वो बात करते हैं जो जो हमें समझ आती है और जो हमें पता है। आप बस इमोशनली स्टेटमेंट देते रहते हो, इमोशनली अटैचमेंट ना लिया करो। वो देखो जो बंदा टीम के लिए कुछ कर रहा है कि नहीं कर रहा, तो ये चीज़ें बड़ा काम आती है। बाकी वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट में, अपना बहुत ध्यान रखिएगा यार। अल्लाह।